Hyundai ने अपनी न्यू माइक्रो suv लॉन्च कर दी है, जो कि tata punch के कंपटीशन में है। आज की इस video में हम आपके साथ बात करने वाले हैं hyundai exter और उसकी मेन कॉम्पिटिटर tata punch के बारे में। तो चलिए comnparison video को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो आइए देखते हैं कौन सी कार बेटर है और कौन सी कार लेनी चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं Dimensions की। exter की लेंथ 3815 मिलीमीटर है, जहां पर tata punch की 3827 मिलीमीटर। exter की विड्थ 1710 mm है, जहां पर tata punch की 1742 मिलीमीटर। exter की हाइट 1631 मिलीमीटर है, जहां पर tata punch की 1615 मिलीमीटर। exter में 2450 मिलीमीटर का व्हील बेस मिलता है, जहां पर tata punch में 2445 मिलीमीटर का मिलता है। exter में 185 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, tata punch में 187 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। हाइट एंड व्हील बेस के अलावा सारी चीज़ें में tata punch बड़ी है hyundai exter से। अब बात करते हैं Engine की। exter में आपको 1.2 litre natural aspirated 4 cylinder petrol engine देखने को मिलता है, जो कि 182 bhp का पावर, 114 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। यही सेम Engine CNG के साथ भी मिलता है। CNG में 68 bhp की पावर, 95 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। tata punch में 1.2 लीटर का national aspirated 3 cylinder petrol engine मिलता है, ना कि 4 सिलेंडर, जो 84 bhp की पावर, 145 मीटर न्यू-, न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। video बनाते तक CNG engine tata punch में नहीं आया, आगे चल के इसमें CNG बहुत जल्द टाटा लॉन्च करने वाला है। अब बात करते हैं Mileage की। hyundai exter की Mileage 19.4 किलोमीटर पर लीटर है, जहां पर tata punch की Mileage 20 किलोमीटर पर लीटर है। आज की video में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में। video पसंद आई तो video को लाइक जरूर करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।